घर के अंदर एक काफी interesting captaincy के लिए task हुआ आप जानते ही हैं कि कल families भी घर के अंदर गई थी और families को क्या special power मिली इसके लिए तो थोड़ा इंतजार करना होगा लेकिन जो captaincy task हुआ वो आपको याद होगा एक task हुआ था राकी सांथ वाला बत्तंक वाला जिसमें उसकी मुंडी तूड़ गई थी कुछ वैसा ही हुआ जिसमें इन सब को chicken बन कर घूमना था जो की contenders थे non contenders दाना डालेंगे और इनको ये दाना ही खटा करना था कुछ rounds होंगे और इस round में जिस round में जो है सबसे जादा दाना चुगेगा जो chicken contenders वो दावेदार बन जाएगा captaincy का तो आप समझे गए होंगे कि दो group में divide किया गया contenders जो की captaincy के दावेदार थे उन्हें chicken का वो पहन कर घूमना था और उसके बाद जो है जो दाना आ रहा था वो लेकर अपनी basket में डालना था यहां मुश्किल इसलिए था क्योंकि उनका costume गले में डालने के लिए जो chicken दिया गया था वो बहुत बड़ा था तो आपको जुके उसको इखटा करके डालना मतलब यह अपने आप में काफी वड़ा टास्क रहेगा और उसके बाद जो सबसे जादा दाना चुग पाएगा वो captaincy का दावेदार बनेगा हाला कि खबर यही आ रही है कि शिव जो है वो captain बने है क्योंकि आज सुभर थोड़ी देश के लिए लाइफ फीड आउन हुए थी और उस लाइफ फीड में जो है शिव के साथ ही यह लोग आपस में duties को लेके discussion करते हुए नजर आ रहे थे तो आज भी एक टास्क होगा जो कहा जा रहा है कि राशन का टास्क होगा कल सुंबुल स्रजिता और सौंदर्या इन तीनों के लिए जो है जाने वाले हैं तो आज का एपिसोड भी देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा जो सैट सी खबर आ रही है वो यही है कि आज जो है टी टीना और टीना की मम्मी को कंप्लीटली इंग्नोर किया है तो आप देखना होगा कि शो में जब आज प्रोमो आएगा तो मैं देखने के लिए काफी एक्साइटिड हूँ कि किस तरह का माहोल था जब टीना और शालीन दोनों की मम्मी एक साथ घर के अंदर एज जरूई